Hello students, you most welcome. Time and work का एक इम्पोर्टेंट टाइप देखो। सिमरन और गरिमा मिलकर आठ दिनों में एक काम पूरा करते हैं। यदि सिमरन अकेले काम करके उसी काम को दस दिनों में पूरा कर सकती है तो गरिमा अकेले उसी काम को कितने दिनों में पूरा करेगी? यहाँ पर कहा गया है कि सिमरन और गरिमा मिलकर किसी काम को आठ दिनों में कंप्लीट करती है और सिमरन अकेले उसी काम को दस दिनों में कंप्लीट करती है। तो सबसे पहले आप इनका टोटल वर्क निकालो। यहाँ पर या तो आप एलसीएम ले लो या फिर बड़ी संख्या कौन सी है दस, इसका ऐसा मल्टीपल देखो जो आठ से भी डिवाइड हो जाए। तीसरा तरीका यह है कि आप ऐसा नंबर, छोटा सा छोटा नंबर देखो जिसमें दोनों का भाग हो जाए। तो एक काम करते हैं, हम अस्सी भी ले सकते हैं जो दोनों से कट जाएगा, या फिर आप चालीस भी ले सकते हैं जो दोनों से कट जाएगा। तो ये टोटल वर्क हमने माना। यहाँ पर आठ से भाग देंगे चालीस में तो पाँच बार कंप्लीट चले जाएगा, दस से भाग देंगे चालीस में तो चार बार कंप्लीट चले जाएगा। मतलब यहाँ पर आप समझो कि सिमरन की एफिशिएंसी कार्य क्षमता चार है और सिमरन और गरिमा दोनों की कार्य क्षमता यहाँ पर पाँच है। तो हम कह सकते हैं कि सिमरन की कार्य क्षमता यहाँ पर चार है और जो गरिमा है उसकी कार्य क्षमता यहाँ पर एक आ गई। ये हमें पता चल गया, ठीक है। अब कहा यह गया है कि ये जो गरिमा है अकेले उसी काम को कितने दिन में पूरा करेगी? गरिमा एक दिन में एक यूनिट काम करती है, तो गरिमा टोटल काम चालीस यूनिट है, तो हम एक यूनिट का भाग देंगे, एक दिन की कार्य क्षमता का भाग देंगे, तो हम कह सकते हैं कि वो चालीस दिन में ही काम को कंप्लीट करेगी। हमारा राइट आंसर चालीस रहेगा। ऑप्शन डी हमारा सही आंसर है।